Hello dear parents, welcome back to super mom. I am Bhavna. आज हम बात करेंगे कि जो बच्चा होता है, जो new born बेबी होता है, वो किस एज तक पर्टिकुलर मैं आपको बताऊंगी कि कितने कितने nap दिन में लेता है। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि कितनी एज का बच्चा दिन में कितनी बार सोता है। Let's start the video. तो गाइस, जो बच्चा new born होता है, जो पैदा होता है, वो तीन महीने तक तो है, यानी जीरो से तीन महीने का बच्चा छः से आठ nap दिन में लेता है। nap मतलब वो नींद जो बच्चा दिन में सोता है। तीन से चार महीने का जो बच्चा होता है वो चार से पाँच nap लेता है। पाँच से छः महीने का बच्चा तीन से चार nap लेता है। सात से आठ महीने का बच्चा दो से तीन nap लेता है। और नौ से बारह महीने का बच्चा, यानी कि नौ से लेके एक साल तक का बच्चा जो है वो अपनी nap कम करते करते दो nap पे शिफ्ट हो जाता है। वो दिन में एक या दो nap लेता है। तो गाइज, उसके बाद जैसे बच्चा एक साल का हो जाता है, तो बच्चा एक साल का होने के बाद जब तक वो डेढ़ या दो साल का नहीं होता, वो अपनी दो nap कंटिन्यू रखता है। लेकिन जब बच्चा डेढ़ से दो साल के बीच का हो जाता है तो वो अपनी nap एक ही रखता है, यानी कि डेढ़ से दो साल के बाद बच्चा सिर्फ एक nap लेनी शुरू कर देता है। मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बताऊँ तो जैसे मेरे दो बच्चे हैं, तो जो मेरी डॉटर है, जो मेरी बेटी है, वो तो ढाई साल तक दो दो nap लेती रही थी, क्योंकि बेटा छोटा था उस टाइम, वो सोता था तो साथ में ही वो भी सो जाती थी। लेकिन जब वो तीन साल के स्कूल जाने लगी तो उसके बाद बेटा उस टाइम डेढ़ साल का था, तो डेढ़ साल से ही बेटे ने भी क्या किया, शुरू में तो वो ले रहा था दो nap, यानी कि वो एक बार नौ बजे सो के दस साढ़े दस तक सोता था। एक nap वो तब लेता था, दूसरी nap वो अपनी बहन के साथ ही लेता था, यानी कि एक बजे से लेकर वही तीन साढ़े तीन बजे तक दो nap वो लेता था। लेकिन जैसे ही वो थोड़ा सा जैसे एक साल नौ महीने का हुआ तो उसके बाद उसने क्या किया, बस एक ही nap लेनी शुरू कर दी, वो भी दोपहर वाली nap. तो इस तरह से बच्चा अपनी nap जो है कम करता जाता है और डेढ़ से दो साल में आने तक बच्चा जो है सिर्फ एक ही nap लेनी शुरू कर देता है। वीडियो हेल्पफुल रही हो तो वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, जिससे मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इस चैनल पे मैं आपके लिए वीडियोस लेके आती हूँ delivery, parenting tips, child care और pregnancy से रिलेटेड। मिलती हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में with something new. Till then bye bye.